सबी दश्कों को मेरा नमस्कार, welcome back with a new video वैसे मैं already बहुत सारी diet related videos बना चुका हूँ बट आज का video होगा on public demand वीडियो का topic है budget diet plan for weight gain बहुत सारे लोगों ने मुझे message किये थे कि वो उतना spend नहीं करना चाहते अपनी diet पे और बहुत सारे लोगों के पास cooking का समय नहीं है सो इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आप से share करूँगा पूरे दिन भर की meals आईए अपना वीडियो शुरू करते हैं आईए अपने दिन की शुरूआत करते हैं एक healthy safe breakfast से जो की होगी मेरी first meal of the day तो देखते हैं इस meal में हम क्या खा सकते हैं सबसे पहली चीज मैंने एक glass गरम दूद लिया है जिसमें मैं 50 gram oats mix कर रहा हूँ मैं यहाँ पर use कर रहा हूँ 10 बदाब जो की मैं इसमें डाल दूँगा और इसको थोड़ा मिठास देने के लिए मैंने यहाँ पर शहद का यूज किया है 10 gram 10 gram के करीब इसको हम mix कर देंगे इट टेक 3-4 मिनट अच्छे से बनने के लिए क्योंकि दूद गरम है वो इस oats को अच्छे से बना देगा साथ ही मैं यूज करूँगा वन बनाना आप इस बनाना को इसमें डाल के भी खा सकते हैं आप अलग से भी खा सकते हैं और मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ दो अंडे जो की मैं यूज के साथ ही खाऊंगा ये मेरा एक अच्छा सा ब्रेकफास्ट हो जाएगा जिसमें मुझे काबोहाइडरेट, प्रोटीन, फाट मिलेगा तो ये मील आपको माइक्रो और माक्रो नूट्रियंट का पूरा एक मिश्रन देगी जिससे की आपकी दिन की शुरुवात अच्छे से होगी और बिकॉज अफ ओट्स, स्लो डाइजेस्टिव कार्ब है, ये आपको पूरा दिन भर में एनरजेटिक रहने में हेल्प करेगा आईए चलते हैं अपनी नेक्स मील की दरब हमारी नेक्स्ट मील है मिड मॉर्निंग स्नैक जो की मैं करूंगा ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में ये मील इजी टू कैरी है और जिसके लिए आपको स्पेशली कोई कोकिंग करने की ज़रुरत नहीं है आईए देखते हैं इसमें हमने क्या आप्शन्स चूज किये हैं हम यहां ले रहे हैं 100 ग्राम ओफ भुना चना handful ओफ अंसल्टेड पिनेट ये दोनों ही चीज़े आपको खानी हैं जिससे भरपूर मातरा में आपको फाइबर एंड प्रोटीन मिलेगा ये दिन का बीच का समय जो होता है उस टाइम सबसे ज़्यादा भूख लगती है आपको और मैं चाहता हूँ आप उस टाइम कोई हल्दी आप्शन चूज करें अपने में आईए देखते हैं अब हमारे पास लंच में क्या उप्शन है लंच में हम यहाँ पे खा रहे हैं 200 ग्राम ऑफ वाइट राइस बट अगर आप राइस नहीं खाना चाते तो आप रोटी भी खा सकते हैं बट मेक शूर तीन रोटी तो जरूर खाने साथ में हम लेंगे मूग की दाल एक बाउल बट इसके जगे आप कोई और दाल भी यूज कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है सालिड हमने लिया है फो दा फाइबर बट इतना खाने से काम नहीं चलेगा तो प्रॉटीन की सोर्सिज और एड की गई हैं या पे जिसमें मैंने आपको दो आप्शन दिये हैं या तो आप खाएं छे अंडे उबलेवे जिसमें आप खाएंगे सिरफ वाइट पार्ट या फिर आप खाएं 100 ग्राम ऑफ पनीर क्योंकि आपको वेट गेन करना है तो मेक शूर आपके पास जो भी मील है उसमें भरपूर मातरा में आपको प्रॉटीन एंड काप्स मिल जाने चाहिए आए अपनी नेक्स मील की तरफ चाहिए अब हम करेंगे अपनी प्री वाक आउट मील और ये मील बहुत इंपोर्टन होती है क्योंकि एक्सरसाइज के दौरान आपको बहुत उर्जा की जरुवत पड़ेगी तो आएए देखते हैं इस मील में हम क्या खा सकते हैं हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं फोर स्लाइस आफ ब्राउन ब्रेड अगर आपको ब्राउन ब्रेड नहीं खानी तो आप कोई और भ्रेड भी खा सकते हो जिसको मैं खाऊंगा पीनेट बटर के साथ वैसे तो मारकेट में बहुत सारे ब्राउन ऐसे हैं जो कि पीनेट बटर बना रहे हैं पर मैं प्रेफर करता हूँ अलपीनो का पीनेट बटर क्योंकि यह और गैनिक है साथ ही साथ इसमें कोई प्रेजरवेटिव नहीं है अगर ट्रांसपेट चेक करोगे वो भी आपको मि और मैंने आज ही एक नया बाफ खुला है क्योंकि पुराना मेरा खतम हो चुका था जब भी आप इसको खोलोगे तो आप देखोगे कि एक ओईल की लेयर आपको इसमें उपर मिलेगी बट बिल्कुल ना घबराएं इस असाइन और प्योरेटी एंड यह नैचरल पीनेट से बदा है तो खाने से पहले आप बस इसको मिक्स कर लें अच्छे से अच्छे से और यहां पर मैं यूज जो करूंगा वन सर्विंग यूज करूंगा जो की होगी अप्रॉक्सिमेटली 32 ग्राम जिसमें की मुझे 10 ग्राम प्रूटीन भी मिल जाएगा और यह एक आपका हेल यह अच्छे से डाजस्ट हो जाए और इसके नुट्रियंट आपको एनर्जी प्रोवाइड करें वाइल यू वर्किंग आप वर्क आउट करने के बाद अब हम करेंगे अपनी फोस्ट वर्क आउट मील वैसे तो वर्क आउट करने के बाद वेप रोटीन पीना चाहिए बट क्योंकि हम बजट डाइड बना रहे हैं तो बिलकुल भी निराश ना हो अगर आप वेप रोटीन नहीं पी सकते तो आपके और अगर आप नहीं खाना चाते तो आप उबलेवे आलू भी खा सकते हैं 200 ग्राम वरक आउट के बाद की मील बहुत एहम मील है तो make sure आप इस मील को एक घंटे के अंदर जरूर कर ले मैं आप से share करूँगा कि डिनर में आप अब क्या खा सकते हैं डिनर हमारा कुछ हट तक लंच जैसा ही होगा जिसमें हम खा रहे हैं 200 ग्राम ओफ वाइड राइस फो दा काभो हाइड़ेड प्रोटीन के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं मूंकी दाल for the fiber हम यहाँ पे खा रहे हैं salad और हम और भी protein इसमें एड़ कर रहे हैं जिसमें हम खा रहे हैं 150 gram of paneer paneer यहाँ पे choose करने का मेरा reason यह नहीं है कि हम दिन में already काफी अंडे खा चुके हैं but major reason है paneer में casein protein होता है जो की slow digestive protein होता है तो आपको यह पूरी रात भर आपके muscle recovery में help करेगा यह था हमारा आज का video और अगर आप calculate करोगे कि आपका महिने में diet पे कितना खर्चा होने वाला है तो 5-6,000 से जादा नहीं होगा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like जरूर करें और अपने उन friends के साथ जरूर share करें जिनको budget diet चाहिए वो भी specially for weight gain मैं इस तरह की informational videos आपके साथ share करता रहूँगा आप channel को प्यार करो, subscribe करो बट subscribe के साथ bell icon जरूर दबाओ ताकि जो भी next video आए वो आपसे miss ना हो जाए धन्यवाद, good bye झाल झाल